हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? लव फॉर Gardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम routing hormones के बारे में बात करने वाले हैं। तो मैं आपको चार ऐसे routing hormones बताने वाली हूँ जो आपको घर में ही आसानी से मिल जाएँगे। तो सबसे पहले है शहद, जो कि किसी भी कंपनी का आप ले सकते हैं, पर प्योर शहद होना चाहिए। तो आप किसी भी खाली बर्तन में थोड़ा पानी डालिए और उसमें थोड़ा शहद डाल के उसे मिक्स कर लीजिए। तो अब हमें क्या करना है कि इसे अच्छे से मिक्स करके और जो भी हमारे पास कटिंग है जिसे हम ग्रो करना चाहते हैं उसको हमें इसमें डिप कर देना है लगभग 10 मिनट के लिए। तो अगर आप पहले से ही कटिंग काट के रखे हैं तो आप 15 मिनट भी उसको डिप कर सकते हैं, और अगर आपने तुरंत कटिंग काटी है तो फिर आप 10 मिनट तक के लिए इसे इसी में छोड़ दीजिए। और पहला जो तरीका है वो आप इसको इसी तरह से यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आपने इसमें स्टेम को 10-15 मिनट के लिए भिगा दिया, उसके बाद आप डायरेक्ट इसे सॉइल में लगा दीजिए। तो ये पहला तरीका है जिससे आप अपने प्लांट की जो कटिंग है उसको आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो चलिए अब दूसरे तरीके की बात कर लेते हैं और उसको मैं आपको डायरेक्ट सॉइल में लगा के दिखाऊंगी। तो दूसरे तरीके के लिए क्या करना है हमें कि स्टेम्स को इसी शहद में ही भीगे रहने देना है थोड़ी देर के लिए, 5-10 मिनट के लिए। उसके बाद क्या लेना है आपको, दालचीनी। तो दालचीनी आपको ऐसे ही नहीं लेना है, क्या करना है कि दालचीनी का आपको एक पाउडर बना लेना है और पाउडर बनाने के बाद जो भीगी हुई स्टेम का जो नीचे वाला पोर्शन था उसी में हमें इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। ये देखिए, अब मतलब इस तरह से करना है कि जो दालचीनी का पाउडर है वो चिपक जाए हमारी कटिंग पे। और हाँ, हमें बहुत ज़्यादा दूरी तक नहीं चिपकाना है, बस थोड़ी दूर पे लगाइए। देखिए जैसे आप देख सकते हैं, बस इतनी दूर पे दालचीनी आपकी अच्छे से लग जाए। फिर आप इसे सॉइल में लगा दीजिए। सॉइल थोड़ी सी लूज़ करके उसके बाद ही आप स्टेम को डालिएगा। इससे क्या होगा ना कि जो हमने दालचीनी अपनी कटिंग में लगाई है वो हटेगी नहीं, चिपकी रहेगी। और उसके बाद हल्के हाथों से आप इसे प्रेस करके कटिंग को लगा दीजिए। तो ये हमारा दूसरा तरीका हो गया। इससे भी कटिंग काफ़ी अच्छे से ग्रो करती है और रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा और जल्दी मिलता है। तो चलिए अब तीसरे तरीके की बात कर लेते हैं। तो ये भी आप घर में आसानी से पा जाते हैं, जैसे कि देख के ही पहचान गए होंगे आप, ये है हल्दी यानी टर्मरिक। तो इसको किस तरह से यूज़ करना है, इसको भी ऐसे ही यूज़ करना है जैसे कि स्टेम मैंने देखिए पानी में भिगा रखी है और उसके बाद उसको भी हमें जैसे हमने दालचीनी में डिप किया था अपनी स्टेम को, ऐसे ही हमें हल्दी में डिप कर लेना है। और उसके बाद इसे भी आसानी से ही जैसे हमने लगाया था सॉइल को थोड़ा सा लूज़ करके और उसके बाद इसे भी आप लगा दीजिए। और ये भी काफ़ी अच्छा तरीका है और घर में हल्दी आसानी से मिल जाती है, सबके पास होती है किचन में।
लेकिन हाँ, जब भी आप कभी कोई प्लांट की कटिंग लगा रहे हों तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिए कि वो टाइम शाम का होना चाहिए। आप दोपहर में या सुबह कब स्टेम वगैरह मत लगाया करिए, शाम का टाइम अच्छा होता है। इससे क्या होता है ना कि शाम के टाइम पे का जो एटमॉस्फेयर होता है ना वो कटिंग्स के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो आप कोशिश करिएगा कि शाम के टाइम पे ही आप अपने प्लांट्स की कटिंग को ग्रो करें, ताकि आपके प्लांट्स की कटिंग को ग्रो होने में ज़्यादा फ़ायदा मिले और वो जल्दी से रूट्स डेवलप करना स्टार्ट कर दे। अब मैं चौथे रूटिंग हार्मोन की बात करती हूँ तो वो है हमारा एलोवेरा। तो एलोवेरा का जो जेल होता है वो बहुत ही अच्छा होता है इस चीज़ के लिए। मैंने क्या किया है, प्लांट से एलोवेरा की एक लीव काट ली है और उस लीव को काटने के बाद अब मैं क्या करूँगी कि यहाँ पे देखिए, वैसे तो मेरी स्टेम मैंने शहद में भिगा रखी थी, लेकिन यहाँ पे आपको स्टेम्स भिगाने की ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्ट एलोवेरा जेल इस पर लगा के और अपने जो कटिंग है उसको सॉइल में लगा सकते हैं। तो उसके लिए क्या करना है, वही लूज़ करके सॉइल को और इसे एलोवेरा जेल को लगा लेना है। यहाँ पे मैं आपको एक टिप देना चाहूँगी कि आप ना प्लांट की जो कटिंग है उसके ऊपर भी एलोवेरा जेल को लगा सकते हैं। मतलब मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि जैसे अब आपने कटिंग लगा दी तो नीचे तो हमारा जो कटिंग है वो सॉइल में है, लेकिन जो ऊपर वाला पोर्शन है यहाँ से प्लांट ना डाई होने लगता है, कभी-कभी ड्राई हो जाता है। तो इसके लिए आप क्या करिए ना कि ऊपर की तरफ स्टेम पे आप इस तरीके से एलोवेरा जेल लगा दीजिए। तो इससे क्या होगा ना कि जो ऊपर का पोर्शन है वो लॉक हो जाएगा, तो प्लांट में जो मॉइस्चर है वो जल्दी से सूखेगा नहीं, मेंटेन रहेगा। और अगर आप लोग चाहें तो इस तरीके से देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ, इस तरीके से स्टेम के ऊपर आप ना एलोवेरा की जो लीव होती है उसको ऐसे रख सकते हैं। तो उस उससे क्या होगा कि उससे भी आपका जो मॉइस्चर है स्टेम का वो लॉक हो जाएगा और प्लांट्स की जो ग्रोथ है वो और तेज़ी से होगी और इसके जो ग्रो होने के चांसेस हैं वो और ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो अगर आप लोग चाहें तो इस तरीके से लगा सकते हैं, लेकिन इस समय जैसे बरसात का टाइम है तो हमें ये करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने सिर्फ आपको एक आइडिया देने के लिए बताया है कि आप चाहें तो इस तरीके से कर सकते हैं। और इसके बाद अब आपको क्या करना है कि प्लांट को पानी दे देना है और समय-समय पे थोड़ा सा स्प्रे भी करती रहिएगा, पानी का ही स्प्रे करिएगा। तो अगर आप इस तरीके से अपने प्लांट्स की कटिंग को ग्रो करना चाहें तो कर सकते हैं और 100% आपके प्लांट की कटिंग ग्रो हो जाएगी।
जैसे जैसे प्लांट की ग्रोथ होगी मैं इसका अपडेट आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूंगी, तो आप लोग मेरे साथ बने रहिए। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।